ओके गुड इवनिंग दोस्तों welcome to the channel maths concept academy. मेरा नाम रवि, क्या आह, मेरा नाम रवि, मैं आपके लिए मैथमेटिकल कंटेंट और केवीएस की अपडेट लेके आता हूँ। तो एक डाउट मेरे अभी एक सब्सक्राइबर ने पूछा, तो मैं उसको क्लैरिफाई कर देता हूँ, क्योंकि मैं अगर क्लैरिफाई नहीं करूँगा, ऐसा नहीं है कि मैं ही वीडियो बनाऊँगा उस पर, ऐस पे हज़ारों लोग वीडियो बनाएंगे और अपनी रोटियाँ सेकेंगे, लेकिन मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं है कोई क्या कर रहा है, लेकिन कोई डिसगाइज ना करे, डिसगाइड ना करे आपको, इसीलिए मैं आपको थोड़ा सा इंफॉर्मेशन दे देता हूँ, ठीक है ना। चलो, तो जैसा कि आपको पता है कि राजस्थान में रीट का जो पेपर हुआ था उसमें प्राइमरी में बीएड वालों को इनएलिजिबल कर दिया है कोर्ट ने, ठीक है ना। और एनसीटीई का जो था कि बीएड वाले पीआरटी के लिए एलिजिबल है, उसको ओवररूल कर दिया। अब आप कहोगे कि ऐसा हो गया, ऐसा क्यों हुआ? देखो मेरा बात सुनना, प्रैक्टिकल बात कहूँगा, आप चाहे किसी स्टेट से बिलोंग करते हो, मुझे फर्क नहीं पड़ता। देखो ये सिंपली चाहे स्टेट हो चाहे सेंट्रल हो, कोई गवर्नमेंट हो, सिर्फ और सिर्फ वोट बैंक की राजनीति करते हैं। इसका क्या मतलब है? उन्हें लगता है कि जो चीज़ करने से उनको वोट बैंक मिलेगा वो वही करते हैं और वो नहीं करते। अब आप कहोगे कि कोर्ट ऑर्डर दे रही है, देखो जब आप ये कह सकते हो कि सेंटर, सुप्रीम कोर्ट जो ऑर्डर देता है उस पर सेंटर गवर्नमेंट के ही जज बैठे होते हैं, तो ऐसा वहां भी हो सकता है, ठीक है ना। क्योंकि अब आप समझना, अगर सुप्रीम कोर्ट को, सॉरी नॉट सुप्रीम कोर्ट, अगर राजस्थान हाई कोर्ट को ये इनवैलिड करना था, वैसे तो चाहे तो ना वो कैंडिडेट सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं, ठीक है ना, इसमें हमें नहीं पढ़ना, ठीक है। लेकिन मैं क्या कह रहा हूं, क्योंकि हम केवीएस के रिस्पेक्ट में बात करेंगे, अगर उन्हें कैंसिल करना था तो पहली बात तो ये कि रीट को, मतलब राजस्थान को, इसको शामिल ही नहीं करना चाहिए था। अब आप कहोगे सर आपको क्या टेंशन है, शामिल कर लिया, तो एक कैलकुलेशन बता देता हूं, सुनना, आपके कान खड़े हो जाएंगे, ठीक है ना। टोटल 16 लाख बच्चों ने रीट का पेपर भरा था, ठीक है ना, 2021 में। टोटल 16 लाख बच्चों ने, 16 लाख से ज़्यादा है, 16.5, पता नहीं कहाँ से बैठे हो ये अनसंड बातें सोचने के लिए। 16 लाख बच्चों ने रीट का पेपर भरा था, और ये आपको भी पता है और ये मुझे भी पता है कि जो सेकेंडरी लेवल भरता है वो मैक्सिमम चांसेस होते हैं प्राइमरी लेवल भी भरता है, ठीक है, क्योंकि बीएड होने की वजह से वो होता है। तो मैं मान लेता हूँ 16 लाख में से, मैं बात कर रहा हूँ 16 लाख में से 10 लाख बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने, 10 लाख बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने रीट का प्राइमरी लेवल का पेपर वन भी भरा हुआ था। आप सुनते रहे ना मैं क्या कह रहा हूँ। इन 10 लाख में से, और आपको भी पता है 40% और 50% बच्चे तो वो होंगे ही जिन्होंने बीएड करा होगा। मैं मान लेता हूं कि, सुनना मैं क्या कह रहा हूं, मैं मान लेता हूं हद से हद 3 लाख बच्चे हैं जिन्होंने बीएड करा था और प्राइमरी टीचर से भरा हुआ था। अब मुझे नहीं पता ये कैलकुलेशन कितनी है, क्योंकि हमें इससे मतलब भी नहीं है, हमें केवीएस से मतलब है। मुझे हो सकता है जिसका नहीं हुआ उसे दुख हुआ, मुझे पता है मेरे दोस्त का भी इसी बिहाफ में हट गया, वरना वो इस बार जॉब ले लेता उसमें, ठीक है ना।
तो सुनना मैं क्या कह रहा हूँ, मान लो तीन लाख कैंडिडेट मिनिमम बता रहा हूँ पीआरटी के प्राइमरी वन में थे और पाँच सौ रुपये फ़ीस थी एक जने की तो आप कर लो तीन लाख गुणा, ओहो, तीन लाख गुणा पाँच सौ तो कितना होगा आप देख लो। ये नंबर डबल डिजिट्स में आएगा और वो भी करोड़ में। और ये सारा का सारा किस पे गया? उस राज्य की सरकार पे गया। ठीक है ना? पता है हमारा सिस्टम ही ऐसा है। अगर मैं कह रहा हूँ इनवैलिड कर रहा है तो कोर्ट को ये भी कहना चाहिए रीट को कि जिन बच्चों ने फॉर्म भरा था उनकी फ़ीस वापस करी जाए। और अगर मैं तो कह रहा हूँ फ़ीस ही नहीं, किराया और मेंटल हेरेसमेंट सब वापस करनी चाहिए। लेकिन इन सबसे उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता और जो बच्चा है उसे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बच्चा चाहे तो चैलेंज कर सकता है और जीतेगा वही, लेकिन वो कहाँ चैलेंज करेगा यार, वो जॉब के लिए लड़ रहा है, छोड़ो इन सबसे। अब बात आती है, अब अब देखना ये ऑर्डर के बाद, अब आज कल परसों और हो सकता है अब लगातार ये वीडियो चलती ही रहेगी कि केवीएस वाले भी ऐसा ना कर दें। अब आप दिमाग से सोचना, मेरे माँ बाप ने और मेरे टीचर्स ने जहाँ भी मैंने सीखा, हमें एक बात बताई कि रवि, अगर कोई कुछ भी कह रहा है, अगर कोई कुछ भी कह रहा है, आप सुनो सबकी, फिर अपना दिमाग लगाओ। अब आप सोचना, अगर केवीएस में बीएड वाले को इनएलिजिबल करेगा तो दिमाग लगाओ 2000 रीट ने तो इस बार शामिल किया ना बीएड वालों को, इसलिए उस पर एक बवाल चला। बीएड वाला PRT केवीएस तो 2018 से एलिजिबल है, पिछले साल जो हो चुके हैं उनका। अब इस डिसीज़न को ओवररूल करना बहुत मुश्किल होता है और मैं कहूँ ना के बराबर होता है। तो ऐसी किसी अफवाह में मत पड़ना, ऐसी किसी अफवाह में मत पड़ना कि केवीएस में भी बीएड पीआरटी वाले शामिल नहीं हो पाएँगे। ये डेफिनेट है कि जैसा रूल पहले था वैसा ही रहेगा। और देखो मैं बार बार कह रहा हूँ, अगर कोई न्यूज़ चलाए कि एक काले कुत्ते ने इंसान को काटा यूट्यूब में, आप देखोगे ही नहीं, आप कहोगे काला कुत्ता मैंने देखा है, इंसान मैंने देखा और काटते हुए देखा है। अगर कोई थंबनेल डाल दे कि काले इंसान ने कुत्ते को काटा, आप पागलों की तरह देखोगे कि भाई मैं भी तो देखूँ कैसे देखता है। इसका अब इस्तेमाल करा जाएगा भरपूर। कैसे? ये तो अफवाह पहले से ही चल रही है, रिक्रूटमेंट रूल चेंज हो रहा है। मैं कह रहा हूं अगर रिक्रूटमेंट रूल चेंज भी हो रहा है तो वो किसी को पता नहीं होगा और टीचर से तो सजेशन कभी नहीं लिए जाएंगे। और रिक्रूटमेंट रूल अगर चेंज होंगे तो मैं अभी भी बता रहा हूं डंके की चोट पे कि अगर रिक्रूटमेंट रूल चेंज होंगे तो वो जोनल पॉलिसी के हिसाब से होंगे कि जोन वाइज वैकेंसीज निकलेगी, बाकी कोई चेंजेस ELIGIBILITY पे चेंजेस नहीं होंगे। और अगर ELIGIBILITY में चेंजेस होते हैं तो वो अपग्रेड की तरफ होते हैं, डाउनग्रेड की तरफ नहीं होते, ठीक है ना। ये सब छोड़ो, तो इससे बेफिक्र होकर अपनी तैयारी करो। KVS PRT के लिए बीएड वाले कैंडिडेट एलिजिबल है और रहेंगे, ठीक है ना। अब इसके लिए फालतू मत सोचना और दुनिया भर के मत सोचना। अब पता है यूट्यूब पे यही बवाल चलेगा कि केवीएस में मतलब राजस्थान के फैसले के बाद अब केवीएस की बारी। और आप लोग सोचोगे, भाई हमारी नौकरी दाव पे ना लग जाए, आप लोग देखते चले जाओगे। अगर मुझ पे यकीन है और थोड़ा सा भी कॉमन सेंस है, मैंने क्या कहा, सुनो सबकी, मेरी भी सुन लिया। अब आपको पता ही है 2018 का नोटिफिकेशन में बीएड वाले एलिजिबल थे प्राइमरी टीचर के लिए, तो अब 2022 वाले में भी एलिजिबल ही होंगे। क्यों? ऐसा थोड़ा ना कि वो पीआरटी पे बीएड वाले जो पिछले बार लग गए और इस बार वालों को नहीं लगने देंगे, तो इस बार वाले केस नहीं कर देंगे के केवीएस पे कि तूने पिछले बार वालों को कैसे लगा लिया। तो जो भी बात आपके सामने आती है, चाहे मैं कहूँ चाहे कोई कहे, आप उसे हमेशा लॉजिकल रीजनिंग अपने दिमाग में सोच के सोचा करो कि ये सही है या फिर गलत है। तो राजस्थान या कोई भी सरकार, मैं राजस्थान स्टेट वाइज नहीं कह रहा, कोई भी सरकार सिर्फ और सिर्फ वोट बैंक की चाहे स्टेट हो चाहे सेंट्रल हो, वोट बैंक के उस पर चलता है और वो वही करते हैं जिनसे उनके वोट बैंक को फायदा होता है, ठीक है ना। और ये सिस्टम की खराबी है कि अगर एलिजिबल नहीं था, एक बच्चा बेचारा केरल से राजस्थान पेपर देने गया रीट का, उसका फ्लाइट का टिकट आने जाने का, ठीक है ना, प्लस उसके रहने का, और जो उसने मेंटल हरासमेंट फील करा आने जाने में, जो दिमाग उसका खराब हुआ, उसके बारे में नहीं सोचेगा सिस्टम, बस वो कह देंगे कि इनएलिजिबल है। इससे वो लोग तो बहुत खुश हैं जिनको सीट बन गई और उनकी खुशी से हमें कोई लेना देना नहीं है, हम खुश हैं कि किसी को मिल जाए। लेकिन मैं बस इस बात से गुस्सा हूँ कि अगर एलिजिबल नहीं था तो उन्हें फॉर्म के पैसे नहीं लेने चाहिए थे। और अगर थोड़ी सी भी शर्म हो, शर्म तो किसी को होती नहीं है पहली बात इस सिस्टम को और किसी भी गवर्नमेंट को, तो उन्हें उनके पैसे रिफंड करने चाहिए। और जहां कोर्ट, पता है ये बात सोचने वाली बात है, कोर्ट अगर ये कह रहा है कि वो इनएलिजिबल है तो कोर्ट को ये भी ऑर्डर देना चाहिए कि रीट को जितने बच्चे पी एड पी आर टी के लिए भरे थे उनकी फीस रिफंड करनी चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं होगा और यही सिस्टम का फेलियर है, ठीक है। लेकिन आप लोग, मैं बार बार कहते आ रहा हूँ, इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि आप जल्द से जल्द जॉब पालो, क्योंकि ये सिस्टम ना या ये जो भी चीज़ें हैं ये निगलने के लिए तैयार है आपको, चाहे यूट्यूब ले लो, चाहे कोचिंग इंस्टीट्यूट ले लो, चाहे कोई भी ले लो, वो चाहता है कि कमजोर को दबाया जाए, ठीक है ना। इसीलिए इस सिस्टम से बाहर निकलो, एक सरकारी नौकरी लो, फिर आपको फर्क ही नहीं पड़ेगा कि रीट क्या सोच रहा है, केवीएस क्या सोच रहा है। सच में जिनकी लगी हुई है वो, मैं बोलता हूँ ना उनसे कि ऐसा हो गया, कहते छोड़ो यार तुम्हें क्या टेंशन है, खाओ पियो मस्त करो, क्योंकि वो इस लाइन के पार आ चुके हैं। तो आपको भी इस लाइन के पार आना है और इस बात से बिल्कुल भी वहम नहीं पालना है कि रीट वाला डिसीजन केवीएस में होगा। केवीएस में बीएड वाले पीआरटी के लिए एलिजिबल थे और रहेंगे, ठीक है। Thank you.